आपका स्वागत है और में उस्वाती में ताक बढ़ेंगे खबरों की ओर पर उससे पहले सीधे चलेंगे चंडिकर जहां पर आमाधी प्रतिकी प्रेस कॉंफरेंस हो रही है ने नू जिस तरीके ना पंजाब ते मान योग मुक्वंतरी सरदार पगवन सिंग मान नविया लीहां ते और मजबूती देंट जड़ियां कोश्चा कर रहा है उदे मदे नजर राख़दे होए पिछले कल हाउस आफ लोर ते और उस तो बाद एक स्टेटमेंट भी जारी कीती है जिदे च पंजाब पहला सूबा है देश जिदे गन्ये दे जड़े कास्तकार है शुगर केंदे जड़े किसान है उना नू सब तो वाद जड़ा रेट है और अगले सीजन च मिल जा रहा है आप आप सारे जान दे हैं कि गन्या किसाना नू लेके हमेशा ही पंजाब च चाहे होना दी पेमेंट दा मसला होवे चाहे गन्ये दी पर कवेंटल रेट दा मसला होवे किसाना ने जड़ु जहिद कीती तरने परदर्शन हुन दे रहे साल दर साल किसाना दी गन्या किसाना दी पेमेंट रुखी रहेंदी सी वाजे मोलवें नी मिलदा सी मान साब दी सरकार ने सब तो पहला ते अपने पहले शेम ही नहाचे जरी गन्ना किसाना दी पेमेंट पैंडिंग सी खास कर जरी हैं साधियां कौ mutually शुगर मिलना सरकारी सहकारी मिलना वाल उननु प्रियौरिटी टे वादा नभुंद दे पूरा कीता और डाल डाल जरी यहां प्राइवेट शुगर मिलना उन्हावाल पेमेंट जड़ी पैंडिंग है जिदे जिकश लोग डिफाल्टर होके आउट ओफ कंट्री जले गए उन्हाद यहां प्रॉपटी आट्याच करके किसाना नू जड़ा है बकाया जड़ा उन्हादा रेट जड़ी जड़ु जहद और उदी शुरुवात करती और नाल नाल उन्हाद वाले टाइमच अगले सीजंच त्यनसो असी रुपए पर कुवेंटल दे सावना पंजाब दी सरकार जड़ी है गन्ना किसाना तो गन्ना खरीदूगी जड़ा की देश्च मुल्ग चैस्टम हाइस्ट रेट है और पंजाब चो मुझूद दा गन्ने दा जड़ा रखबा है गन्ना कास्त कारीदा वो 1.25 लैक हेक्टियर है जिदी वदा आके संभावना जड़ी को साथे को गन्ना पीडन दी छमता जड़ी है समर्था जिनू कहलो वो टाइलाक हेक्टियर तक दी है गिया और मान साब दी सरकार दा टीचा है की डाइवर्सिफकेशन वास्ते फसलिब नताली पंजाब दे पानी हवा और किसान वाद रेट मिले एदे ली ओन वाले टाइम चे गन्ने दी कास्त कारीदा रखबा जड़ा ओभी बदाया जाओगा और किसान नू समय से पूरा वाजिव रेट जड़ाया ओ दित्ता जाओगा और ओधी कमेटमेंट ओधी शुरूआत जड़ी है मान साब ने कीती है ये दे नालाल मैं इत्थे जरूर एक गल दसना चाओँगा कांग्रेश दे अपने साथिया नू जेड़े साड़े बिरोदी पार्टी दे खास कर ऐलोपी साब ने बड़ा रोड़ा पाया सी कि किसान ना दी गल नी हो री नौजवान ना दी गल नी हो री देखो पंजाब दी तो आप रवक्ता मार्विंदर कांग को सुन रहे थे जहां पर उनके द्वारा गन्ना किसानों को दीए गए फायदों के बारे में बताया गया और उनके लिए